दोस्तों, जब हमारे शरीर के पेनक्रियाज में इंसुलिन का पहुंचना कम हो जाता है तो खून में ग्लूकोज का स्तर बढ़ जाता है और इस स्थिति को diabetes कहा जाता है। आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहा हूं जिसको आप घर पर ही इस्तेमाल करके diabetes को आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। जी हाँ, ये बहुत ही पावरफुल चीज है जिसके बारे में आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदय में भी बताया गया है और मुस्लिमों की किताब हदीस में भी इसके बारे में काफी कुछ जानकारी दी गई है। हम बात करने वाले हैं दोस्तों कलौंजी के बारे में, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये मौत को छोड़कर हर मर्ज की दवा है। कलौंजी दोस्तों गुणों का खजाना होता है। इसमें पोटेशियम, प्रोटीन, फाइबर के साथ साथ कई जरूरी vitamin, mineral, fat, amino acid और साथ ही एंटीऑक्सीडेंट भरपूर होता है। अगर आप डायबिटिक हैं तो इसके सेवन मात्र से आपकी शुगर कंट्रोल हो जाएगी और अगर आप डायबिटिक नहीं हैं तो आपको जिंदगी में कभी भी शुगर नहीं होगी। आइए जानते हैं शुगर को कम करने के लिए कलौंजी का इस्तेमाल कैसे करना है। आपको करना क्या है, आधे चम्मच की मात्रा में कलौंजी के बीजों को लेना है और इसे एक गिलास पानी में डालकर रात भर के लिए छोड़ देना है। जब आप सुबह उठेंगे तो कलौंजी के बीजों सहित पानी को गैस पर चढ़ा लीजिएगा और इसमें साथ में डाल दीजिएगा एक चम्मच सौंफ। सौंफ और कलौंजी को अच्छे से पानी में उबाल लेना है, इसे छान लेना है और गुनगुना ही आपको सुबह सुबह खाली पेट या फिर सुबह नाश्ता करने के आधे घंटे के बाद इसे सिप सिप करके पी जाना है। इसे बिल्कुल चाय की तरह आराम से पीजिएगा। ऐसा करने से दोस्तों यह ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करेगा। इसके अलावा कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल करेगा। diabetes रोग से दोस्तों हार्ट पर खतरा बढ़ जाता है। कलौंजी दोस्तों हाई डेंसिटी वाले लिपोप्रोटीन यानी एचडीएल अच्छे कोलेस्ट्रॉल के लेवल को बढ़ाता है और खराब कोलेस्ट्रॉल यानी लो डेंसिटी वाले लिपोप्रोटीन को कम करता है। इन बीजों में कोई कोलेस्ट्रॉल नहीं होता है। एक स्टडी के मुताबिक अपने डेली डाइट में अगर आप कलौंजी को शामिल कर लेंगे ना तो खून में खराब कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड के लेवल में कमी आती है। इसके अलावा शुगर बढ़ने की वजह से शरीर में कई बार स्वेलिंग आ जाती है, सूजन आ जाता है, तो इस सूजन को भी ये चाय कम करेगा। आप इस चाय को रेगुलर डाइट में शामिल करते रहेंगे तो ये आपकी इम्यूनिटी को, रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाएगा, जिससे आप छोटी मोटी बीमारियों से बचे रहेंगे। तो शुगर को कंट्रोल करने के लिए चाय को आप किसी भी मौसम में पी सकते हैं। हाँ, गर्मियों के मौसम में आप सिर्फ दिन में एक कप पीजिएगा और ठंड के मौसम में अगर आप पी रहे हैं तो दिन में दो कप बनाकर भी पी सकते हैं। तो दोस्तों शुगर चाहे 380 हो या फिर 480, इसका आधा चम्मच इस्तेमाल सौंफ के साथ जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।